नमस्कार, एक बार फिर से आप लोगों के सामने हाजिर हैं। एक देखिए नया टॉपिक क्या है कि आप पॉइंट टेबल का जो समीकरण है बड़ा दिलचस्प हो गया है और पॉइंट टेबल के हिसाब को अगर समझें तो आ, मुश्किलें खड़ी होती नज़र आ रही हैं कई सारी टीमों के लिए। बात चाहे दूसरे ग्रुप में इंग्लैंड की बात करिए या फिर ऑस्ट्रेलिया की बात करिए, क्योंकि दोनों टीमें बड़ी फंसी हुई नज़र आ रही हैं और ये साफ नहीं है कि दोनों टीमों में से कौन सी टीम जाएगी। लेकिन Pakistan की जीत ने, जिस तरीके से Pakistan की जीत हुई है साउथ अफ्रीका के खिलाफ, उस जीत ने Team India के लिए भी मुश्किलें खड़ी कर दी। कहीं ना कहीं एक वजह से कह सकते हैं कि Team India के लिए भी थोड़ी सी एक परेशानी खड़ी हो गई। अगर मैं पॉइंट टेबल के हिसाब से बताऊं तो मैं आप लोगों को बताऊंगा किस तरीके से किस तरीके से Team India और बाकी टीमों के लिए कैसे रास्ता साफ होगा। पॉइंट टेबल का गणित पूरा मैं आप लोगों को समझाऊंगा इस वीडियो में, आप थोड़ा सा समझ कर देखिएगा। देखिए सबसे पहले भारत के छः पॉइंट्स हैं। अभी तक पॉइंट टेबल के हिसाब से Team India नंबर एक पर है, प्लस में रन रेट है, तो वहां तक अभी अभी ऐसा लग रहा है हमें कि शायद Team India के लिए कोई परेशानी नहीं होगी, Team India के लिए सब कुछ ठीक होगा। लेकिन अभी भारत का एक मुकाबला बचा हुआ है जिम्बाब्वे के साथ, जो सबसे आखिरी मुकाबला होगा, लीग मैचों का जो सबसे आखिरी मुकाबला होगा। अब जिम्बाब्वे की टीम ऐसी है जिसने बड़ा उलटफेर किया है, उसने Pakistan को हरा चुकी है। जिम्बाब्वे की टीम, Pakistan की गेंदबाजी और बल्लेबाजी दोनों मजबूत थे, लेकिन जिम्बाब्वे ने Pakistan को एक तरफा मैच में हार दी। तो यहाँ पर आप सबसे बड़ा बात क्या है कि Pakistan के जो पॉइंट्स हैं वो हैं चार। अब Pakistan के चार पॉइंट्स हैं, Pakistan का एक मुकाबला बचा है बांग्लादेश के साथ। अब ऐसा ना हो कि बांग्लादेश और Pakistan दोनों मिलकर Team India के साथ खेल कर दें, क्योंकि अगर Pakistan ने बांग्लादेश को हरा दिया तो Pakistan के पॉइंट्स हो जाएंगे छः, और रन रेट अगर बेहतर रन रेट के हिसाब से हराया तो Pakistan का रन रेट भी बेहतर हो जाएगा। लेकिन वहां पर सबसे बड़ी परेशानी क्या हो जाएगी कि भारत ने, भारत को अगर जिम्बाब्वे ने बड़ा उलटफेर कर दिया, भारत को अगर जिम्बाब्वे ने हरा दिया, तो वहां पर फिर Team India के लिए मुश्किल खड़ी हो जाएगी, क्योंकि Team India के भी छः ही पॉइंट्स हैं और रन रेट अगर Pakistan का बेहतर हो गया तो यहाँ पर Team India के लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। अब अब जो आने वाला सुपर संडे है, क्योंकि Pakistan का मुकाबला है, उसके बाद में जिम्बाब्वे का और इंडिया का मुकाबला है, ये बड़ा दिलचस्प होने वाला है कि किस टीम को क्या होगा। क्योंकि अगर बांग्लादेश को Pakistan ने हरा दिया तो Pakistan छः पॉइंट्स के साथ हो जाएगा। उसके बाद में अगर बड़ा उलटफेर नहीं हुआ, अगर जिम्बाब्वे ने ऐसा कुछ हैरत अंगेज काम नहीं किया तो फिर ठीक है, फिर तो Team India जिम्बाब्वे को हराकर पहुंच ही जाएगी। लेकिन अगर जिम्बाब्वे ने कहीं ना कहीं इंडिया को हरा दिया या फिर बड़ा उलटफेर कर दिया तो Pakistan भारत को झटका दे देगी और Pakistan सेमीफाइनल का टिकट कटा कर सेमीफाइनल में पहुंच जाएगी। तो यहां पर Pakistan की जो जीत है साउथ अफ्रीका के खिलाफ, इस जीत ने कहीं ना कहीं Team India के लिए मुश्किलें एक तरीके से खड़ी कर दी हैं। हालांकि Team India मजबूत है, जिम्बाब्वे के खिलाफ Team India आसानी से जीत जाएगी, ये कहना बड़ा मुश्किल है कि जिम्बाब्वे जीतेगी, लेकिन जिम्बाब्वे बड़ा उलटफेर कर चुकी है इस टी ट्वेंटी विश्व कप में। Pakistan को जिम्बाब्वे हरा चुकी है और बेहतर क्रिकेट खेली है जिम्बाब्वे। जिम्बाब्वे की टीम ने जितने भी मैचेस हारे हैं वो क्लोज मैचेस हारे हैं, उनकी बल्लेबाजी ने और गेंदबाजी ने काम किया है, इसीलिए जिम्बाब्वे की टीम बड़ा उलटफेर कर सकती है। और अगर ये उलटफेर हो गया तो Team India के सपने टूट जाएंगे और Team India बाहर हो जाएगी। आपका इस उलटफेर पर क्या कहना है? क्या आपको लगता है कि कुछ नया हो सकता है? कमेंट करके जरूर बताइएगा। वीडियो चलेगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।